24 साल के आर्मी जवान शांतिमय राणा को राजस्थान की स्टेट Intelligence ब्रांच ने परसों अरेस्ट कर लिया। अरेस्ट करने के बाद कल शांतिमय राणा को कोर्ट में पेश किया गया। Rajasthan Tak के दर्शकों के लिए लेकर आए हैं हम खास एक्सक्लूसिव डिटेल्स। आखिर शांतिमय राणा ने ऐसी कौन सी सूचना थी जिसको लीक किया और जिसकी वजह से स्टेट Intelligence ब्रांच ने उसे अरेस्ट कर लिया? आपको बता दें, ये 24 साल का जवान कई सामरिक महत्व की सूचनाएँ, जैसे कि आर्मी के फॉर्मेशंस, आर्मी की प्लानिंग, आर्मी की स्ट्रेटेजी डिसीजन। अगर उदाहरण की तौर पे बात करें तो शांतिमय अपनी सुंदर हैंडराइटिंग के अंदर एक पन्ने में पाकिस्तान के दोनों हैंडलर्स को यह बताता था कि किस तरह के व्यू भारतीय आर्मी या सशस्त्र सेना बल अलग-अलग सिचुएशंस में, अलग-अलग परिस्थितियों में किस तरह की व्यू की रचना करती है, त्रिकोणीय व्यू की रचना कैसी होती है, गोल व्यू की रचना कैसी होती है। अगर इन केस अगर अटैक कर दिया जाए तो सेना कहां से आ सकती है, उनकी रचनाएं किस तरह की होती है। तो आप ये समझिए कि पाकिस्तान का जो इन्फिल्ट्रेशन है सोशल मीडिया के जरिए किस तरीके से बढ़ रहा है। ऑपरेशन सरहद के तहत राजस्थान पुलिस ने राणा को अरेस्ट करा और आपको बता दें, यह अरेस्ट पहला अरेस्ट नहीं है। तकरीबन पिछले दो साल में एक दर्जन से ज्यादा अरेस्ट राजस्थान पुलिस कर चुकी है। और यहां शांतिमय राणा जो कि परसों अरेस्ट हुआ है, वह वीडियो शेयर कर रहा था, वह पैसे शेयर कर रहा था, खाते में पैसे ले रहा था। और यह बात एक शांतिमय राणा की नहीं है, ऐसे कई जवान Honeytrap में फंस चुके हैं और लगातार राजस्थान पुलिस की स्टेट Intelligence ब्रांच और अन्य एजेंसियां ऑपरेशन सरहद के जरिए मॉनिटरिंग कर रही हैं इनके सोशल मीडिया अकाउंट्स की। आपको बता दें कि आखिर किस तरह तक पाकिस्तानी हैंडलर्स जो है इन जवान तक पहुंच जाती हैं। तो आपको बता दें कि लगातार सोशल मीडिया पे कैच वर्ड सर्च किए जाते हैं, आर्मी, बीएसएफ, फोर्सेस, फिर इनके अकाउंट्स को ट्रेस किया जाता है, इनकी सोशियो ज्योग्राफिक प्रोफाइल को एग्जामिन करते हैं और फिर इनको धीरे-धीरे वह लूप में लेते हैं। इसी तरह से कुछ शांतिमय को भी लूप में लिया गया। शांतिमय पश्चिम बंगाल के एक पिछड़े हुए जिले से आता है। आपको बता दें, Rajasthan Tak की टीम के पास में एक एक्सक्लूसिव डॉक्यूमेंट हाथ में लिखा, हाथ में लगा है, जिसके अंदर अपनी सुंदर हैंडराइटिंग के अंदर यह अलग-अलग व्यू रचनाओं के बारे में अगर कोई अटैक कर देती है पाकिस्तान आर्मी या इनकेस कोई इमरजेंसी आती है तो रिस्पॉन्स किस तरह का रहता है, ऐसी कई महत्वपूर्ण डिटेल्स और इनके वीडियो शेयर कर रहा था। एक दिन की और पुलिस कस्टडी जारी है, कई महत्वपूर्ण खुलासे होने हैं। पुलिस यह पता लगा रही है कि आखिर किस तरीके से इसने अपना बैंक अकाउंट खोला, किस बैंक अकाउंट पे पैसे आते थे, कौन लोग थे जो वहां पाकिस्तानी हैंडलर्स की मदद कर रहे थे और कोई लापरवाही पुलिस नहीं छोड़ने वाली है। इस बार पुलिस का इरादा है पूरा ट्रेल एग्जामिन करने की कि आखिर यह पूरा नेटवर्क कैसे जुड़ा हुआ है। क्या पाकिस्तानी एजेंसीज के कुछ लोग जयपुर में मौजूद है या भारत में मौजूद है या राजस्थान में मौजूद है जो इन्हें सिम कार्ड बनवा के देते हैं, अकाउंट बनवाने में मदद करते हैं, क्योंकि बिना आधार कार्ड के, बिना सिम कार्ड के इनसे संपर्क साधना, बैंक अकाउंट खुलवाना संभव नहीं है। पहले भी एक केस के अंदर राजस्थान पुलिस ने दिल्ली, आज से दो साल पहले दिल्ली से दो लोग अरेस्ट करा था जिन्होंने इनको फर्जी अकाउंट बनवा के दिए थे। क्या इस केस में भी ऐसे कुछ लोग शामिल हैं? क्या और एक संगठित गिरोह है जो कि पाकिस्तानी एजेंसीज की नापाक हरकतों में भारत के खिलाफ काम कर रहा है? आपको डिटेल्स देते रहेंगे ऑपरेशन सरहद की, राजस्थान की हर पल। वीडियो जर्नलिस्ट निखिल शर्मा के साथ जयकिशन शर्मा, rajasthan Tak.